अगर आप अपना home gym setup करने के बारे में सोच रहे हो तो मेक श्योर गाइस आप इस वीडियो को पूरे एंड तक देखें, because this video can save you a lots of money. Hi guys, welcome back to my channel Get Stronger. My name is Saif and आज मैं बात करने वाला हूं कि कैसे आप बजट में अपना home gym setup कर सकते हो। तो गाइस, जैसा कि अभी lockdown 2.0 स्टार्ट हो चुका है और उसकी जो न्यू गाइडलाइंस है उसके अकॉर्डिंग अभी नेक्स्ट 1 मंथ तक जिम्स नहीं खुलने वाले हैं एंड उसके बाद भी खुले ना खुले इसके ऊपर भी हमें कोई क्लैरिटी नहीं है। ऐसे सिचुएशन में हम में से बहुत सारे लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि घर में ही home gym एक बनाएं, सारे इक्विपमेंट्स परचेस करें एंड वर्कआउट करना स्टार्ट करें। तो guys, this video is for you. आज मैं वैसे सारे इक्विपमेंट्स आपको बताऊंगा जो आपको खरीदना होगा budget home gym बनाने के लिए। तो first thing which is one of the most important thing, आपको देखना होगा कि आपके घर में कितना स्पेस अवेलेबल है जिसे आप यूटिलाइज कर सकते हो अपने home gym के लिए। एंड उसके बाद दूसरी चीज़ जो आती है वो है बजट। आपको देखना होगा कि आपके पास कितना बजट है जिसे आप यूटिलाइज कर सकते हो, स्पेंड कर सकते हो अपने home gym के इक्विपमेंट्स खरीदने के लिए। तो इस वीडियो में जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम बजट के बारे में बात करेंगे, तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको मशीन्स यहाँ पर अवॉइड करनी होगी। जितने भी home gym के मशीन्स या फिर gym के मशीन्स जो भी आते हैं वो थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं और अगर हम budget home gym setup बनाना चाह रहे हैं तो मशीन्स की हमें उतनी ज़रूरत नहीं है। उससे ज़्यादा हमें फोकस ये करना चाहिए कि हम वेट्स, फ्री वेट्स खरीदें। मशीन्स की जितने भी एक्सरसाइजेज होते हैं वो हम फ्री वेट से भी इजीली कर सकते हैं, इसलिए मशीन्स उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप कुछ मशीन्स खरीद सकते हैं। उसके बाद ये क्वेश्चन आता है कि हम वेट्स किस टाइप के और कहाँ से खरीदें। तो गाइज यहाँ पर मेरा आप लोगों को ये रिकमेंडेशन रहेगा कि आप वेट्स ऑनलाइन ना ही खरीदें तो बेटर है, because online का रेट्स और आपके जो लोकल स्टोर में आपको रेट्स मिलेगा उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। ऑनलाइन रेट्स अभी जैसे कि लॉकडाउन हुआ था उस वजह से और ज़्यादा ऑनलाइन रेट्स इंक्रीज हो चुका है एंड आप अगर लोकल स्टोर में जाओगे तो आपको वहाँ पे काफ़ी बेटर डील मिल जाएगा। मार्केट में जो कुछ टाइप के वेट्स अवेलेबल हैं वो है स्टील वेट्स है, कास्ट iron weights हैं, रबर वेट्स हैं एंड PVC वाले वेट्स भी हैं। तो सबसे Cheap क्वालिटी के जो वेट्स आते हैं वो है PVC weights, जिसके अंदर बालू और सीमेंट वगैरह वो सब भर के होता है और वो उतने ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं है। अगर आपको थोड़ा ड्यूरेबल वेट चाहिए तो ये चीज़ PVC wait मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। But at the end of the day guys, weights are weight, चाहे आप कोई सा भी वेट खरीदें, आप लिफ्ट करोगे तो बॉडी तो आपकी बनेगी ही वेट से। तो अगर आपका बजट ज़्यादा अलाउ नहीं करता तो आप PVC weights भी खरीद सकते हैं। बट गाइज मैंने आपको जैसा बोला, आप जाओ अपने लोकल स्टोर में जाके चेक करो कि वहाँ पे आपको किस टाइप के वेट्स किस रेट पे मिल रहे हैं। हो सकता है आपको काफ़ी अच्छी डील मिल जाए वहाँ जाकर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो हमें खरीदना होगा वो है डम्बल्स। यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको ये देना चाहूँगा कि आप फिक्स्ड डम्बल ना खरीदें, आप यहाँ पे एडजस्टेबल डंबल्स खरीद सकते हो जिसमें हम प्लेट्स निकाल कर और ऐड करके उसका वेट एडजस्ट कर सकें।
और आप प्लेट्स इस टाइप के खरीदो जो कि आपके रॉड्स के साथ भी फिट हो जाए और आपके एडजस्टेबल वाले डंबल के साथ भी वो प्लेट्स फिक्स हो जाए। बट ट्रस्ट मी गाइस, इससे आपके काफ़ी सारे पैसे बच जाएंगे। बट यहाँ पर बस एक कॉन यही है कि आपको थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लग जाएगा डंबल को निकालने और एडजस्ट करने में, बट ये उतना टाइम भी नहीं है। gym में भी हम जब वर्कआउट करते हैं तो हमें डंबल को रीरैक करना पड़ता है, वहाँ पर भी हमारा थोड़ा टाइम लगता है, तो ये ऑलमोस्ट सेम ही है उतना। नेक्स्ट चीज़ जो आपको इंपॉर्टेंट खरीदनी पड़ेगी वो है बेंच। यहाँ पर गाइज मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप बेंच ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं, because online का बेंच का प्राइस में मैंने जो देखा वो थोड़ा कम है as compare to local store. But यहाँ पर भी गाइज आपको खुद जाके चेक करना होगा कि आपके लोकल स्टोर में और ऑनलाइन के प्राइस के बीच में कितना डिफरेंस है। हो सकता है मैं जहाँ रह रहा हूँ यहाँ थोड़ा एक्सपेंसिव बेंच मिले, बट आप जहाँ रह रहे हो वहाँ पर आपको बेंच अच्छे रेट में मिल जाए। तो ये चीज़ आपको खुद थोड़ा जाकर रिसर्च करना होगा। और अगर आप थोड़ा इससे भी चीप चाहते हो तो आप अपने लोकल कारपेंटर से भी बेंच बना सकते हो, उसमें भी कुछ ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर अगर थोड़ा आपके पास बजट ज़्यादा है तो आप एडजस्टेबल वाला बेंच ही परचेस कर सकते हो, बट अगर आपका बजट अलाउ नहीं करता तो आप फ्लैट बेंच ही परचेस कर सकते हो। फ्लैट बेंच से भी आप चेस्ट को अच्छे तरह से टारगेट कर सकते हैं एंड उस पर आप रोइंग वगैरह भी ईजिली कर सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो आपको खरीदना होगा वो है बारबल। तो गाइज़ यहाँ पर बारबल के लिए मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप अपने घर का साइज़ पहले देख लो। अगर आपका घर का साइज़ ज़्यादा लंबा नहीं, आपके रूम का साइज़ ज़्यादा लंबा नहीं है, तो यहाँ पर 4 फीट के रॉड बहुत अच्छा होगा आपके लिए। बट अगर आपका रूम का साइज़ ज़्यादा लंबा है तो वहाँ पर थोड़ा आप बड़ा रॉड भी ले सकते हैं, जिससे आप डेडलिफ्ट एंड स्क्वाट्स ईजिली कर पाओगे। मेरे पास जैसा कि मैंने 4 फीट का रॉड लिया था, वो 4 फीट का रॉड मुझे 400 का पड़ा था, जो कि काफ़ी चीप है। बट उस रॉड में एक प्रॉब्लम ये है कि वो ज़्यादा थिक नहीं है, वो बहुत थिन, काफ़ी पतला सा रॉड है, जिसकी वजह से मैं जब बारबल कर्ल या फिर शोल्डर प्रेस करता हूँ तो रिस्ट में पेन आता है, बट उतना भी ज़्यादा पेन नहीं आता। वो अगर मैं अच्छे से करता हूँ तो उससे कोई उतना प्रॉब्लम नहीं होता। तो आप देख लेना, थोड़ा सा थिक रॉड अगर आप लोगे तो वो थोड़ा आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा। बट अगर आप फिर ओलंपिक रॉड लेने के लिए जाओगे तो वो ओलंपिक रॉड थोड़ा आपको और ज़्यादा महंगा पड़ सकता है। तो अगर आप सोच रहे हो कि आपको बस काम चलाने के लिए अभी बस लॉकडाउन तब तक पूरा खुल नहीं जाता, तब तक gym खुल नहीं जाते, बस तब तक के लिए आपको लेना है, तो एक नॉर्मल रॉड भी काफ़ी बेटर ऑप्शन है, जिससे आप डेडलिफ्ट भी ईजिली कर सकते हैं। 4 फीट के रॉड, मिनिमम 4 फीट का रॉड से आप डेडलिफ्ट कर सकते हैं। उतना अच्छा से नहीं हो पाएगा डेडलिफ्ट, बट काम चलाने लायक हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो आपको खरीदना होगा वो है रेजिस्टेंस बैंड। रेजिस्टेंस बैंड से आप इजीली लैट पुल डाउन कर सकते हो, आप फेस पुल कर सकते हो, और भी काफ़ी सारे एक्सरसाइज हैं जो आपको रेजिस्टेंस बैंड से आप कर सकते हो। तो रेजिस्टेंस बैंड भी आपको खरीदना चाहिए। रेजिस्टेंस बैंड में भी काफ़ी सारे रेजिस्टेंस आते हैं, काफ़ी अलग अलग लेवल्स होते हैं, तो आप देख लेना आपके अकॉर्डिंग कौन सा रेजिस्टेंस आपके लिए बेटर रहेगा, तो आप वही वाला रेजिस्टेंस बैंड परचेस करना। नेक्स्ट इक्विपमेंट जो आपको खरीदना होगा वो है स्क्वाट रैक। स्क्वाट रैक अगर मैं पर्सनली बताऊं तो मैंने अभी तक स्क्वाट रैक नहीं खरीदा है, बट अगर आप चाहो तो स्क्वाट रैक ले सकते हो, बट यहाँ पर अगर आप चीप स्क्वाट रैक लेते हो तो वो आपको उतना ज़्यादा स्टेबल नहीं मिलेगा, वहाँ पर आप हैवी स्क्वाट्स नहीं लगा पाओगे। तो इसलिए चीप स्क्वाट रैक लेना अच्छा ऑप्शन नहीं है, आपको हमेशा अच्छा स्टेबल सा स्क्वाट रैक लेना चाहिए। चीप स्क्वाट रैक में एक और प्रॉब्लम भी हो सकती है कि आप जब करो स्क्वाट्स, हैवी स्क्वाट्स या स्पेशली हैवी स्क्वाट्स लगाओ तो वहाँ पर आप इंजर्ड भी हो सकते हो। इसलिए अगर आप स्क्वाट रैक खरीदने के लिए जा रहे हो तो हमेशा एक स्टेबल और अच्छा स्क्वाट रैक लें, वहाँ पर आपको बजट वाला ऑप्शन पे नहीं जाना है। बेंच प्रेस के साथ साथ अटैच्ड वाला स्क्वाट रैक भी आप खरीद सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, वहाँ पर भी आपके काफ़ी सारे पैसे बच जाएंगे। So guys that's all for this video. ये एक छोटा सा सिंपल सा वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे आप बजट में home gym setup कर सकते हो। एक और चीज़ गाइज, इससे पहले जो मैंने अपना एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने अपना home gym setup दिखाया था आप लोगों को, उसमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके ये पूछा कि मैंने इतना चीप प्राइस में वेट्स कहाँ से परचेज़ किए। जैसा कि मेरा होम टाउन धनबाद है, यहाँ पर एक पास में ही एक शॉप है, स्पोर्ट्स की शॉप है जिसका नाम है फ्रेंड स्पोर्ट्स। मैंने अपने सारे डंबल्स वहीं से परचेज़ किए हैं, सारे वेट्स वहीं से परचेज़ किए हैं और ये वेट्स मुझे 48 रुपीज़ पर केजी पड़ा, जो कि काफ़ी चीप है। और आप चाहो तो गूगल पे सर्च कर सकते हो फ्रेंड स्पोर्ट्स धनबाद, और आप उनसे पूछ सकते हो कि वो डिलीवरी देते हैं या नहीं, उसके बारे में मुझे नहीं पता। मैंने बस वहाँ से वेट्स परचेज़ किया है, तो मैं आपको स्टोर का नाम बता दे रहा हूँ, फ्रेंड स्पोर्ट्स धनबाद नाम है, आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हो। So guys that's all for this video, see you soon in my next video, till then bye bye.